कि होखो है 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 एगा रेड़ीवर्वन गुडिवनिंग तो अर्व已经 आशाकरता हूं कि आप बहुत अच्छी होंगे और नये सेशन में जो भी हमारे नये बच्चे हैं उनके साथ ये जो हम नया शेशन स्टार्ट करने जा रहे हैं उनसे सभी प्यारे-प्यारे बच्चों का बहुत-बहुत स्वागत है एक बार प्लीज जो भी बच्चे कॉमेंट बॉक्स में हैं वो कॉमेंट में बताएं कि क्या अभी यह जो चीजे लाइब दिख रही है आपको यह क्लियर है या नहीं है कि आज से एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहा है हम 2023-24 का यह सेशन होगा इससे पहले जो सीरीज होती थी या जो भी सेशन होती थे वो 2022-23 के लिए था और आज से 2023-24 के लिए यानि कि UP बोर्ड और CBSC बोर्ड दोनों ही बोर्ड को कवर करते वे इस बार चलने वाले हैं 2024 में जो बोर्ड एक्जाम होगा इंग्लिश का उसके लिए जो आपकी फ्लेमिंगो और विस्टास वाली बुक है यानि कि पूरा यह जो सेशन है वो कवर करेगा फ्ल के हैं यह सेशन उनके लिए है तो एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए और क्लास को स्टार्ट करने से पहले एक दो चीज़े आपको मैं बता दूँ कि दो हजार त्योथ चौबिस के लिए सेशन है लाइव होंगी क्लासे हर दिन साथ से आठ दस तरीक है आच और साथ से आठ आवका बैच होगा यह पहली क्लास है और पहली जो बुक है अमारी फ्लेमिंगो बुक है, दो बुक आपको मिलेगी इंग्लिश में, फ्लेमिंगो और विस्टाज उसमें जो पहली बुक है, वो है फ्लेमिंगो और उस फ्लेमिंगो बुक का जो पहला चैप्टर है, वो है the last lesson जिसको आज हम कवर करने वाले हैं, ठीक है? इसके राइटर है, यूटूब पे जो classes होंगी, वो Monday, Tuesday और Wednesday होंगी और application पे जो classes होंगी, वो Thursday, Friday और Saturday होंगी थोड़ी सी जानकारी इस बारे में भी आपको दे देते हैं और फिर आगे की बातचीत करते हैं वेलकम विकास, बहुत अच्छे हैं और रिशी बाबा कहे रहे हैं कि सर बहुत हमबल रिक्वेस्ट है, CUT की preparation करवा दीजे देगे, CUT की classes क्यों मैंने stop कर दी, मैं आपको बता दूँ कि वो जो पूरा paper का pattern देखने के बाद मुझे ये लगा कि उसमें पूरी जो महनत है, वो आपको लगानी है passage आने वाला है, उसमें कुछ होने वाला नहीं है, passage जब तक आप खुक्से नहीं solve करोगे तो आप previous year का कहीं से कोई passage उठा के solve करो, आपसे हो जाएगा वो vocabulary इसकी कोई range नहीं है, तो आपको जो भी vocabulary कहीं से मिल रही हो, आप पढ़ो जो भी पुराने question हो, vocabulary की किसी भी exam के, उनको पढ़ो और उनको solve करते रहो, ठीक, यही वज़ा थी कि मुझे उसमें कुछ fruitful चीजे दिख नहीं थी बहुत बैतर, इसकी वज़ा से उस class को मैंने रोग दिया, CUT की जो classes थी, 6-7 जो classes कराई है, उसमें मैंने आपको और देते रहेंगे, से ही, तो यह जो नया session है, 2023 का, जो कि आज से 10 अप्रेल से चालो हो रहा है, live classes और PDF आपको मिलेंगी, यह paid batch वालों के लिए है, 1200 का course है, जिसको 600 में किया गया है, पहले 100 students के लिए, तो अगर आप enroll करना चाहते हैं, अगर आप यह notice करोगे, तो आप यह पाओगे, कि यह आपका, एक रुपे पर डे का है, कोर्स, अगर कोर्स को आप देखोगे, तो वो एक रुपे पर डे का है, सर, यह कोर्स जो है, वो एक रुपे पर डे का है, ठीक है, पर डे का, 30 दिन का 30 रुपया हुआ, और 10 महीने का जब देखोगे, तो यह 300 रुपया, इसलिए यह सब उसे इससे minimum charges होई नहीं सकते थे हमारे लिए कि हम अपने application को किसी तरह से exist कर पाएं रख पाएं उसको control कर पाएं चला पाएं हिंदी के लिए पूरी जो classes होंगी वह application application पे ही मिलेगी PDF पूरी application पर प्रोवाइड कराई जागी और ऐसे class 12 की नहीं जो English है UP और CBSC बोर्ट दोनों में सेम है तो वह आपको application पर Thursday, Friday और Saturday को मिलेगी और YouTube पर आपको Monday, Tuesday और Wednesday मिलेगी साथ से 8 timing English की होगी और 8 से 9 Hindi की होगी यह ही चलता आ रहा है जब से हमने यह सीरीज स्टाट की है यह करीब लास्ट दो यहर और तीन साल हो गया और तब से हमारी timing रहे है साथ से 8 English की और 8 से 9 Hindi की ठीक है तो गूगल प्ले स्टोर से जाकर आप यह application है रविकांत मरी त्रिपाठी यह नाम ही नहीं है application भी है application का नाम भी है यह लोगों बना होगा आपका रविकांत मरी त्रिपाठी इस application को download कर लिजे और अगर आप interested है paid batch लेने में तो आप जरूर लिजे अगर आप नहीं है आप चालते हैं कि नहीं मुझे free YouTube classes से मेरा काम हो जाएगा तो आप उसको भी कर सकते हैं दोनों में से कोई भी दिक्कत नहीं है ठीक तो चलिए फिर आज की class को जो कि आज का यह chapter है पहला chapter है दे लास लेसन एलफॉन्स डवड़ेट एक बार फिर कुछ बाते मैं एक बार और शेयर कर दूँ कि जो हमारी बुक है वो दो बुक है फ्लेमिंगो और विस्टाज क्लास 12 में आपके पास दो बुक होगी अगर यूपी बोर्ड वाला बच्चा है तो कई जगए एक राजिव प्रकाशन की किताब आती है तो राजिव प्रकाशन की नहीं है वो प्रकाशन का नाम है उसमें किताबे दोनों होगी फ्लेमिंगो और विस्टाज भी तो कई बार बच्चे ऐसा बोलते हैं कि सर मेरे पास राजिव प्रकाशन की किताब इससे काम हो जाएगा बेटा वो राजिव प्रकाशन की किताब नहीं है वो तो प्रकाशन का नाम है किताब की नाम तो फ्लेमिंगो और विस्टाज है तो आपकी दो ब बस reduce नहीं किया गया, कोई chapter नहीं हटाया गया, अभी तक ऐसी कोई information नहीं है, आगे का हमें पता नहीं कि क्या होने वाला है, हमें सारे chapters पढ़ने हैं, तो total 8 chapters फ्लमिंगो में और 8 chapter विस्टाज में, तो करीब 16 chapters हो गया, और 6 chapters आपके poetry section में हैं, तो total 22 chapters हो गया, जिनको एक एक chapter करके इतने बहतरीन धंग से आपको provide करूँगा, deliver करूँगा, कि आपका दिल खुश हो जाएगा, अगर English basic से सीखनी है, या जो भी करना है, तो पहले आप class तो करो बेटा, पहले class तो करो, फिर उसके बाद आप message कर देना, WhatsApp पे या जो भी आपके पास अगर number नहीं है, तो ये जो chapter है, the last lesson, मैं बार-बार कहता हूँ, जब भी इस chapter को start करता हूँ, कि कितनी irony है, ये कितना बड़ा व्यंग है, कि हम start करने जा रहे है पहला chapter, और पहले chapter का नाम ही क्या है, the last lesson, तो ये बड़ा अजीब है, तरह से strange है, weird है, कि start कर रहे है पहला chapter और नाम है, the last lesson, लेक इतनी जबाद ये आखरी दिन पढ़ोगे, क्योंकि इस chapter का नाम ही है, the last lesson, तो जब 12th की class में, आप आखरी class दे रहे होगे, आज से एक साल बाद जब आपका session end हो रहा होगा, उस दिन आप इस chapter को बहुत connect करोगे, क्योंकि अभी आज पहला दिन है, ये मतलब आप first time इस chapter क feel नहीं कर पाऊगे, लेकिन जितनी बाते इसमें लिखी गई, आप जड़ा सोच के देखो कि नरसरी से लेकर class 12th तक आप इस school में पढ़ते चले गए, और अब इस school से निकल कल आपकी जो journey है, वो किसी और फिल्ल में हो जाएगी, वो किसी और तरह चली जाएगी, लेकिन य academic session था, जो school का session था, वो पूरी तरह से the end हो जाएगा, 12th class के आखरी दिन class में, तो उस दिन आप इस chapter को बहुत connect करोगे, ठीक है, तो इस chapter का नाम है the last lesson, सबसे पहले about the author पढ़ते हैं, कि यह जो author है, उन्होंने कब इस कहानी को कैसे कि situation में लिखाया, तो alphons.it, पहले होता कि हमें writer के naam याद करने पढ़ते थे, अब इतना important नहीं है, फिर भी अगर किसी बच्चे को याद रहता है, तो इसमें कोई नुकसान नहीं है, इसमें कोई उसका, नुकसान नहीं नहीं होने वाला है कि अगर उसको writer का नाम याद आदे, तो writer का नाम यद रहना चाहिए, अगर आप पढ़ रहे हो तो अच्छे से लेकिन पहले reference, context और explanation आता था तो वहाँ पर writer के नाम याद करने बहुत जरूरी होते थे क्योंकि वहाँ पर लिखना होता था एक number उसी का मिलता था अब इसमें ऐसा कुछ नहीं है, नहीं भी याद रहे था, तो अलफॉर्स डिओड जो है, 1840-1897 के टाइम पर ये थे, he was a French novelist and a short story writer, वो एक French novelist थे और short story writer थे, जरा एक बात समझेगा, एक होता है prefix, बहुत सारी चीज़े आपको इस class में पता चलती रहेंगी, जब आप अगर किसी word के suffix, suffix मतलब बाद में, अगर किसी word के suffix में is-t लगा दिया जाएगा, तो वो noun बन जाएगा, तो ये जो novel था, उसमें is-t लगाया, तो novelist बन गया, अब ये जो noun है, वो person को दिखाएगा, इस बात को ध्यान रखना है, जिससे art करने वाले को artist बोलते हैं, उस इसी तरह से novel लिखने वाले को, novelist बोलते हैं, status 147, आप एक बार message कर देना, whatsapp पे, फिर आप से बात कर लूँगा, तो alphonse the audit एक novelist और एक short story writer है, the last lesson is set in the days of, मतलब ये कहानी कब की है, set in the days of, Franco-Prucian War, अब इस land को जरा समझीएगा sir, Franco-Prucian War क्या है, Franco मतलब France, और Prussian उस time पे, तीन देशों से मिल कर बना हुआ था, Germany, Austria, और एक देश और है, Poland, ठीक है, तो, और उसको Bismarck के द्वारा lead किया जा रहा था, Bismarck बाद में जर्मनी का चांसकतर भी बना था, इसके बारे म बहुत interesting होती चली जाएगी, तो आप बस चुप-चुप मुझे सुनते रहे, पहले जो बाते मैं बोल रहा हूँ, उसको ध्यान से सुनते रहे, तो ये कहानी कपकी है, Franco-Prucian War के time की है, this story was about Franco-Prucian War, ये कहानी कपकी थी, Franco-Prucian War की थी, क्या हुआ था उस समय, France हार गया वो मिलकर पूसिया होते थे, Germany, Austria और Poland, Germany की राजधानी होती है, Berlin, Poland की राजधानी है, Warsaw, और Austria की राजधानी है, Hungary, ध्यान रखियेगा, ये Australia नहीं है, Austria है, ठीक, अब जब France हार गया, France was defeated, ये passive voice है, आगे बताऊंगा, was work के साथ, वो अपकी third form past indefinite का passive होता है, तो जब France को हरा दिया गया, भाई, अगर कोई देश हार जाता है, तो फिर जो देश जीतेगा, वो अपना राज चलाएगा, उसने कहा, अब France में French language नहीं पढ़ाई जाएगी, अगर मैं इस कमरे को जीत लेता हूँ, या मुझे किसी के दोरा हरा दिया जाता है, तो वो मु असिस्टेड ऑफ, पोलेंड, जर्मनी एंड, आस्ट्रिया, ये बात क्यों बार बार मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि इस एर में एक कोश्चन इसी से आ गया था, ठीक है, इन देस स्टोरी, दफ्रेंच डिस्ट्रिक्ट, अब France के दो डिस्ट्रिक्ट थे, French डिस्ट्रिक्ट, उनको पुरूशिया के हाथ में दे दिया गया, अलसास और लॉरेन, ध्यान रखिएगा, रीड दे स्टोरी तो फाइंड आउट इफेक्ट, दिस हैड अन लाइफ एट स्कूल, अब इस बात का स्कूल पे क्या प्रभाव पड़ा, जब अलसास और लॉरेन को पास कर दिया गया, पुरूशिया के हाथों में, यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है, इफेक्ट, यह भी ध्यान रखने वाली चीज है, EFFECT, इफेक्ट का मतलब होता है प्रभाव, बहुत जरूरी है जानना, आगे आपको बहुत आमाने वाला है, नाउन है, और AFFECT, अफेक्ट का मतल सर, सेंटेंस को तोड़ तोड़ के बताएंगे, बिल्कुल आप ध्यान से सुनते रहिए, बहुत ध्यान से सुनते रहिए, सेंटेंस को तोड़ तोड़ के बताएंगे, देखिए, about the lesson, अभी तो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ न, धीरे धीरे आप सुनते रहिए, खाली, करता है about the year 1870 when the Prussian forces under Bismarck जब Prussian forces किसके अंडर में बिसमार्क के अंडर में और प्रूसिया उससे मिलकर बना हुआ था जर्मनी पोलेंड और आस्ट्रिया से किसको हराया फ्रांस को हराने के बाद क्या ओ गया फ्रांस के दो डिस्ट्रिक ऐलसास और लोरिं किसके हाथ में दे दिये गए प्रूसिया के हाथ में हमें इस शे continue the teaching of French language sir France में French language पढ़ाई जाएगी और जब France प्रूसिया के हाथों में चला गया तो इन्होंने कहा कि अब French language नहीं पढ़ाई जाएगी अब German language पढ़ाई जाएगी क्योंकि यह दो डिस्रिक्ट मेरे हैं इन दे स्कूल सॉफ Alsace और Lauren Alsace और Lauren के दो स्कूलों में अगें पैसी वज़ है पास्ट इंडफिनिट टेंस का वार्ज वर के साथ वह की थर्ड फॉन पैसी वज़ बनाती है इस चैप्टर में एक character है teacher है Mr. Hemel 40 सालों से वो French language इस जगह पर पढ़ा रहे थे अपनी service दे रहे थे और जब एक आएक उन्हें पता चलता है कि जर्मन से order आया हुआ है कि जितनी बाते अभी तक आपको समझाई गई है क्या ये बात आपको समझ में आ गई है जो भी बच्चे क्लास में है इस समय देखे रिजल्ट के लिए इस मंत का आप वेड़ कीजिए ये मंत के लास्ट में या फिर नेक्स मंत के फर्स्ट वीक तक रिजल्ट आजाएगा आपका ठीक है कितने बच्चे इस साल के बच्चे है जो 23-24 के जो बच्चे हैं वो प्रीज एक बार कॉमेंट बॉक्स में बताएं जो 23-24 वाले बच्चे हैं हाँ आशीश यादो पूरा सिलेबस यूटूब पे होगा लेकिन जो पीडियफ होगी और जो कुशन अन्सवर्स की सीरीज होगी लिखना सिखाना या कई और बहुत अच्छी चीजे हैं वो पेड़ बैच में होगा ऐसा इसलिए करना पड़ रहा है क्योंकि हमें भी कुछ सर पड़ा जागा बहुत अच्छे तरीके से अगर आप आंसर राइटिंग सीखना चाहते हो अगर आपको सीखना चाहते हो और ज्यादा तो उसके लिए वो पेड़ बैच है ठीक है देखिए एक कर रहा है यह 22-23 वाले है इसलिए मैं कर रहा था कि 23-24 वाले बताईए ठीक ऐसे मार्केट में कम से कम 20 जगह है जहां बताया कुछ और जाएगा कराया कुछ और जाएगा और फिर आपको चौपट कर दिया जाएगा यह वो जगन यह बहुत ही ऑथेंटिक प्लेटफॉर्म है चाहें यह हुआ और चाहें वह हिंदी वाला प्लेटफॉर्म है बाकि इसको रिकॉर्डेट देख लीजेगा आईए इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं यहां से एक एक लाइन को सर दिल में उतर जाएगी एक लाइन अगर आप मुझे 35-40-50 मिनट जो भी मैं आपका लेने वाला हूं अगर यहां देते हो तो एक एक बात आपको समझ में आजाएगी ठीक चलिए मिस्टर विशू ग्रैमर पहले ग्रैमर की स्पेलिंग सही करो जिन्दगी बीट गई यही बताते बताते और बीट जाएगी और बिता दूंगा ग्रैमर की स्पेलिंग होती है जी आर ए डबल एम ए आर यह होती है ग्रैमर की स्पेलिंग और बहुत सारे बच्चे लिखते हैं G-R-A-M-E-R यह स्पेलिंग गलत है बेटा तुम्हारा नाम ही गलत हो जाएगा विशू ग्रेमा क्यों ग्रेमर की बेस्ती कर रहे हो ठीक तो विशू ग्रेमा अपना नाम सही कर लो ठीक है G-R-A-M-M-E-R है मैं कई बार अपने क्लास में मजाक में कहता हूँ कि किसी दिन मुझे आग लगाना पढ़ जाएगा अपने आपको अगर इस तरह से करोगो तो इस पेलिंग ही नहीं सही कर पाओगे ग्रेमर की तो क्या करोगे आजाओ अब ध्यान से चैप्टर को सुनना ध्यान से बहुत आराम से I started for school very late that morning उस सुबह that morning I started मैंने शुरू किया वाप की second from past indefinite tense है हरे चीज बताऊंगा I started for school very late बहुत लेट that morning and was in great dread dread का मतलब होता है fear fear मतलब डर बहुत जादा डरा हुआ था and was in great dread of a scalding scalding मतलब dart scalding मतलब dart यानि कि मुझे बहुत डार्ट पढ़ने वाली थी specially खास तोर पे because Mr. Hamill जिस character की हम बात कर रहे थे had said that he would question us on participles वो हमें participles पे question करेंगे sir अगर participles के बारे में अभी पूछ लू तो आप बेहोश हो जाओगे आपने सुना नहीं होगा participles क्या होते हैं तो सबकी बात में कर रहा हूँ कुछ बच्चों के लिए कर रहा हूँ that he would question us on participles and I did not know past indefinite का negating structure है I did not know the first word about them participles के बारे में मैं पहला शब्द भी नहीं जानता था तो जरा ध्यान से सुनिएगा मेरी इस बात को कि I started for school very late that morning उस दिन मैं बहुत late start किया school के लिए and was in great dread dread का मतलब fear vocabulary का एक अलग से back चल रहा है इसी YouTube पे चलेगा NCIT vocabulary की दो classes हुई है vocab booster की एक class हुई है और next class जब होगी इसकी class करा चुका हूँ NCIT vocabulary वाली series में आपको मिल जागा मैं इसकी vocabulary कराया हूँ तो हर chapter की vocabulary भी आपको मिलेगी was in great dread of a scolding मैं बहुत ज़्यादा डरा हुआ था कि मुझे डाट पड़ेगी especially because Mr. Hamill had said क्योंकि Mr. Hamill ने कहा था that he would question us वो हमसे question करेंगे about participants participants के बारे में teacher में कहा दिया कि कल एक question पूछूँगा 4-5 को तो बुखार वैसे भी आ जाता है school में घर पे पहले ही वो मम्मी पापा सब रोने लगते हैं और Mr. Hamill ने कहा कि मैं participants पूछूँगा जो बच्चा था वो एकदम डर गया था वो बहुत ज़्यादा fear में था, dread में था कि उसको डाट पड़ेगी scold का मतलब होता है डाट ना scolding noun है scold का मतलब होता है डाट ना मेरे पापा ने मुझे बहुत डाट लगाई तो मुझे scold किया क्योंकि उसको participants के बारे में कुछ भी नहीं पता था because he did not know जब भी past में लिखोगे तो did लगाना negative के लिए he did not know or do, does, did के साथ हमें सब अपकी first form for a moment एक पल के लिए I thought, I कॉन है ये समझ लो आप narrator जो narrate कर रहा इस कहानी को, जो हमें एक कहानी सुना रहा है वो कह रहा है एक पल के लिए मैंने सोचा think की second form a thought for a moment I thought of running away कि भाग जाओ यहां से and spending the day out of doors मैं जाओ कहीं बाहर समय भीताओ बहुत बाहर ऐसा होता है बच्चे जो है, वो स्कूल से भाग जाते है बहुत बाहर मैंने देखा है कि बच्चे कहते हैं आज स्कूल जाने का मन ने कर रहा है चलो किसी और तरफ निकलते है तो वो किसी और तरफ निकल जाते है फिर कहीं और जाके बैठे रहते है टाइम बिताते है ऐसा ही कुछ इस बच्चे ने सोचा It was so warm यह बहुत अच्छा दिन था वाँम दिन था ब्राइड डे था बहुत चमकता हुआ दिन और बहुत हलका गरब दिन था The birds were chipping जो चिडिया थी वो चहचाहा रही थी Chip का मतलब होता है चहचाहाना, C-H-I-R-P Sir, 11th में एक chapter पड़े थे Portrait of a Lady, तो वहाँ पे ये word आपको मेरा था The birds were chipping At the edge of the woods चंगल के किनारे पे Wood का मतलब होता है लकडी Wood का मतलब होता है लड़की नहीं, लकडी ठीक है, लकडी और Woods का मतलब होता है जंगल कितना घोर difference हो जा रहा है जंगल, Woods का मतलब जंगल ठीक है तो जंगल के edge पे चिरिया चह चाहा रही थी And in the open field, back of the sawmill और एक खुले field में sawmill के पीछे, sawmill क्या होता है लकडी काटने की जो machine होती है फेक्टरी होती है, वहाँ पे sawmill उसको बोलो The Prussian soldiers जो Prussian soldiers थे, वो drilling कर रहे थे drilling मतलब exercise कर रहे थे जो अपनी military exercise होती है वही वो कर रहे थे It was all much more tempting, tempt का मतलब होता है लुभाना, tempt का मतलब होता है लुभाना, tempt आकरशित करना खीचना ठीक है तो it was all much more tempting than the rule for participants, अब जो ये बच्चा था, जो उस दिन school जा रहा था, वो late हो रहा था, उसे डर था, कि उसे डाट पड़ेगी क्योंकि उसके teacher Mr. Hamill ने कहा था, he would question him on participants, वो इसको participants में question पूछेंगे and he did not know a single word about them, और उसे उस word के बारे, उस participants के बारे में, एक single word भी नहीं पता था, उसका मन कर रहा था कि वो school छोड़के कहीं और बाहर भाग जाए, कहीं दूसरी तरफ चला जाए, उस दिन दिन बहुत अच्छा था bright था, warm था, जो birds थी वो chirping कर रही थी, at the edge of the woods, जंगल के किनारे पे, इसके अलावा जो Prussian soldiers थे, वो drilling का काम कर रहे थे, सौमिल के पीछे, ये सब देख कर, उसे लगा कि ये काम करना ज़्यादा बहतर है, क्योंकि ये ज़्यादा tempting है, tempting मतलब खीचने वाला, आकरशित करने वाला, क्या, बाहर चला जाओं, इंचिडियों को चह चाहता हुआ देखूं, Prussian soldiers को देखूं, then, किसके बजाए, the rule for participants, कि स्कूल जाओं, और participants का rule पूछा जाए, और बता न पाओं, और फिर चार पाश देखूं, बट I had the strength to resist, लेकिन मेरे पास ताकत थी, नहीं बेटा, इस्कूल जाना है, तो जाना है, and hurried off to school, और मैं इस्कूल निकल पड़ा, एक बार प्लीज बताईएगा, कि क्या आप सभी बच्चों को इतना समझ में आ गया, सर, difference क्या है, आरा मशीन, प्रलोभन, पूछना क्या चारों मैं नहीं समझ पा रहा हूँ बिटा, जो भी बच्चे अभी क्लास में हैं, क्या आप सब को ये चीजे क्लियर हैं इतनी, जो बता दिया अभी, एक बार प्लीज कमेंट बाक्स में बताईएगा, वुड और वुट्स में, वुड का मतलब होता है लकडी, लेकिन वुड में एस लगा दोगे, तो वुट्स का मतलब होता है जंगल, नइ, सिउटी के लिए भी बता दिया है, सिउटी के लिए क्लासिज जो है अब स्टॉप कर दिये, क्योकि सिउटी में जो कुशन पूछे जाएंगे, वो प्राने जितने भी पढ़ लो पैसेज, वो कम है, जितनी भी वो केविलरी कर लो कम है, तो वह आप कहीं से भी उठाके पुराने कोई वी वोकेबिलरी की क्लासिस कर सकते हो या पढ़ सकते हो इसके लिए इसको रूप दिया है सर क्या दोनों नाउन है वुडर वुट्स हाँ दोनों नाउन है ठीक चलो यहां तक सौन जा गया निक्स देखते हैं कहां फिर अगला परग्रफ क्या है इस यह वैं मैं अपने आपको तयार कर लिया कि नहीं बया ऐसा है मैं स्कूल जाओंगा मेरे पापा ने फीज दिया यार मैं पढ़ने वाला बच्चा हूं बहले पिटूंगा तो क्या हो और यही जज़बा होना चाहिए कि अगर किसी दिन आप से कहा जा कि आज स्कूल में यह चीज़ अपने आपको रजिस्ट किया उन सब चीजों से वो चीजे जो कि लुभाने वाली थी लुभाने वाली थी मतलब टेंपटिंग थी लेकिन उसने अपने आपको रोका रजिस्ट किया एंड हरी दॉफ तो स्कूल और स्कूल की तरफ भागा जब वो टाउन हॉल से गुजर बुलिटिंग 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 बुल उन डिस्ट्रिक्स में, एलसास लॉरेन में, वहाँ पे जहां के ये राइटर हैं, वो कहां से आई थी, bulletin board से, the lost battles, the draft, the orders of the commanding officer, चाहे बात lost battle की हो, यानि कि कोई युद्धार गया हो, या किसी मसोदे की हो, कोई मसोदा बन क्या हो, कि ये ये बनेगा चीज़े, ये ये के पास से गुजरा, तो मैंने bulletin board के पास कुछ भीड देखी, और फिर मुझे लगा कि फिर कुछ गरबढ़ है, and I thought to myself, और मैंने खुद से सोचा, without stopping, बिना रुके, क्योंकि मैं लेट भी हो रहा था, what can be the matter now, मामला क्या हो सकता है, तो अगर आपसे पुछा जाएगा bulletin board क source of information था, जहां से पिछले दो सालों से जितनी भी बुरी खबरे थी, वो आ रही थी, चाहे बात lost battles की हो, हारे हुए युद्ध की हो, हारने वाले युद्ध की हो, चाहे वो draft की हो, मसवदे की हो, और चाहे order of commanding officer की हो, यह सारे ही खबरे, bulletin board की थू ही मिलती थी, नेक्स देखिए, then as I hurried by as fast as I could go, the blacksmith, और मुझे लगा कि भाई यहां रुकने का कोई मतलब नहीं है, यहां से जितना जल्दी हो सके निकल लो, then, तब as I hurried by, मैं बहुत तेस निकला, as fast as I could go, जितना तीजी से मैं जा सकता था, क्योंकि इस बच्चे को पता था कि वो करेंगे, sir, अगर आप पूरी क्लास को सुनते रहोगे, एक एक बात आपके यहां तक उतर जागी, गूजती रहेगी अगले कई दिनों तक, कई सालों तक, एक भी लाइन भूलेगी नहीं, then as I hurried by, और जैसे ही मैं वहां से भागा, as fast as I could go, जितनी तेजी से मैं भाग सकता था, the black smith, मुझो लुहार था, क्या नाम था, उसका, watcher, who was there, जो वहां था, with his apprentice, अपने apprentice के साथ, apprentice, यानि की learner के साथ, reading the bulletin, वो भी bulletin पढ़ रहा था, कौन, watcher, bulletin board पे कोई news आई थी, और ये लड़का, थोड़ा देर हो रहा था, इसलिए वो रुका नहीं, without stopping, just he thought, कि और उसने सोचा, what can be the matter now, अब मामला क्या हो सकता, और वो जैसे ही वहां से भाग रहा था, तो वहीं bulletin board पे जो crowd खड़ी थी, उसी crowd में एक person था, black smith, मतलब एक लुहार था, जिसका नाम है watcher, वो भी वहीं पे read कर रहा था, अपने apprentice के साथ, वो बोलता है मुझसे, don't go so fast, बब, बब क्या है, फ्रांस में छोटे बच्चे को बब बुलाय जा रहा है, ऐसे पैर से, so don't go so fast, बब, you will get to your school in plenty of time, plenty मतलब परयाप्त, प्रचूर मातरा जवाब बोलते हैं, परयाप्त, plenty of समय है तुम्हें स्कूल पहुंचने के लिए, you will get to school in plenty of time, I thought he was making fun of me, मुझे ल लगा कि वो मेरा मजाक उड़ा रहा है, and reached Mr. Hamill's little garden, all out of breath, और Mr. Hamill के छोटे से garden में, वो पहुंचा, कैसे, बिल्कुल हाफता हुआ, all out of breath का मतलब हो गया, बिल्कुल सांसे जल्दी जल्दी लेता हुआ, तो finally वो बच्चा स्कूल में पहुंच जाता है, as fast as को intro करो सर, सर, fast यहाँ पर adverb है, उसको बताने के लिए एक और adverb लगा दिया, as एक और adverb है, as यहाँ पर conjunction है, I could do a clause है, और इधर एक clause है, देखिए अगर सारी चीज़े यह बताऊंगा, तो बहुत जादे दिखकत हो जागी, बहुत सारी चीज़े connected होती है, अभी आज की पहली class है, जैसे आप बोलते हो न, he runs as fast as I can, वो उतना ही तेज दोडता है, जितना मैं दोड सकता हूं, तो उसमें एक जो as है, वो conjunction है, जोडने के लिए लगाया जा रहा है, एक बार जो as है, वो fast को बताने के लिए लिए लिखा गया, तो fast adverb है, तो उसको बताने के लिए एक और adverb ह जाएगा, बट ये चीजे थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी, तो इसको रहने दीजे आशीश, अभी धीरी धीरी सब समझ में आएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, जब पुरा ये series खतम होगा, जो session है, जो end होगा, अभी एक दो महीना मुझसे पढ़ लोगे, तो सारी ठीक है, इतनी बाते सब को समझ में आगई, ये सभी 23-24 वाले बच्चे हैं न, जितने भी बच्चे क्लास में हैं, ये सब 23-24 वाले हैं, ये सर, ये सर, हाँ, अब ठीक लगा, चलो, आगे देखो, एक एक लाइन समझाओंगा, एक लाइन, ऐसा कुछ रहेगा ही नहीं, जो आपको ना समझ में आए, अगर ध्यान से सुनते चले जाओगे तो, बढ़िया, चलो, आगे देखो, ये स्कूल बीगें, ये मतलब आम तोर पर जब स्कूल सुरू होता था, बीगें वग ये सकेंड फरॉम है, बहुत सारे बच्चों को वग की फरॉम नहीं आते हैं, 12th क्लास में आने के बाद भी, Begin, Begin, Begin तो second form है तो Begin लिख दिया Usually जब school शुरू होता था There was a great bustle Now what is bustle? Bustle मतलब noise इसको आप कहते हो hue and cry बहुत सारा शोरगुल बहुत शोरगुल होता था There was a great bustle which could be heard जिसको सुना जा सकता था पैसी वोजा है model का which could be heard out in the street बहर street में The opening and closing of desk Lesson repeated in unison Very loud with our hands over our ears to understand better and the teacher's great ruler wrapping on the table ये लाइन बहुत अच्छी है और पूरी बात को ध्यान से सुनियेगा Usually when school begin Generally जब school शुरू होता था बहुत सोरगुल होता था There was a great bustle which could be heard out in the street जिसको सुना जा सकता था गलियों में और वो क्या-क्या बसल होता था क्या-क्या noise होता था The opening and closing of desk ऐसा होता ने school में पहली class होती है तो आप देखते हो seat इधर उदर आवाज चूंचे करता रहता है The opening and closing of desk Lesson repeated in unison Unison मतलब एक साथ एक स्वर में Lesson जो होते थे वो एक साथ एक स्वर में पढ़े जाते थे Very loud बहुत जोर-जोर से With our hand over our ears ऐसा करके क्या होता है जब आप ऐसे करके पढ़ोगे तो आपका concentration इतना बढ़िया होगा इस समय में जब मैं बोल रहा हूं तो मुझे कुछ ध्यानी नहीं आ रहा है कि मैं पढ़ा रहा हूं या क्या कर रहा हूं मुझे सिर्फ अपनी आवास तुनाई दे रही है तो जब आप ऐसे करोगे तो फोकस इतना अच्छा होगा बचपन में आपको ध्यान हो तो हम ऐसे ही करके कुछ चीज़े याद करते थे To understand better ताकि हम बहतर समझ सके तो इसके लिए भी पिटते थे भाई attendance नहीं बोल पाया तो उसके लिए दो थपड़ पड़ते थे कि बैटा attendance क्यों नहीं बोली कैसे भूल गया यानि कि तुम्हारा ध्यान नहीं था तो यह भी चलता रहता था बट नाव इट वाज अलसो इस्टिल लेकिन यह क्या आज तो एकदम सब कुछ शान था I had counted on the commotion Commotion मतलब उथल पुथल उथल पुथल मतलब जो इधर उधर की activity होती थी noisy उसी को कहलो I had counted on counted on मतलब सहारा लेना the commotion to get to my desk without being seen अक्सर ऐसा होता था जब मैं स्कूल पहुशता था तो खुब शोरगूल होता था बच्चे अपना पाठ याद करते थे सीटे इधर उधर होती थी और teacher अपना ruler पटकते थे और मैं क्या करता था इसी का सहारा लेकर counted on सहारा लेते हुए किश्यच का commotion का commotion मतलब यही जो उथल पुथल चल रहा है जो बसल हो रहा है जो noise हो रहा है यह जो hue and cry हो रहा है इसी का सहारा लेकर without being seen बिना दिखाई दिये कि मतलब मुझे teacher पकड़ना पाए इसी सोरगूल से class में भुशके बैट जाता था होता है ना कि सुबह पहली class चल रही हो teacher अभी आये हैं तो कोई बच्चे खड़े हैं कोई बैग पठक रहा है कोई बोल रहा है और उसी बीच में कोई बच्चा है तो धिरी से आकर बैट गया पता नहीं चला but of course लेकिन वास्तों में that day everything had to be as quiet as Sunday morning उस दिन बिलकुल अजीबो गरीब बात थी सब कुछ उतना ही शांत था as quiet as Sunday morning जितना की Sunday की morning यही सब आप से उचा जाएगा कि जो बच्चा था जिसको आप कह सकते हो little friends आगे चल के आपको पता चल जाएगा तो little friends उस दिन school क्यों नहीं आना चाता था तो आपको कि सर क्योंकि उसको पता था कि उसके teacher Mr. Hamill participants के बारे में पूछेंगे and he did not know a single word about them उसे participants के बारे में एक भी शब्द नहीं पता था bulletin board क्या है तो bulletin board source of information है जहां पे सारी information मिलती है और little friends वहां से little friends कौन है यह चोटा बच्चा है नहीं कि narrator और Mr. Hamill कौन है teacher यही दो main character है तो जब little friends वहां bulletin board के पास से निकल ला होता है तो देखता है बहुत भीड है और bulletin board source of information है क्योंकि last दो सालों से जितनी भी बुरी news है चाहें वह draft हो चाहें वह commanding officer का order हो और चाहें वह lost battle की news हो सारा वहीं से मिला था जब little friends इस्कूल में पहुँचता है तो वह क्यों surprise हो जाता है क्योंकि sir usually school में बहुत सारा बसल होता है बसल मतलब noise होता है teachers जो है वो ruler को पटक रहे होते है Mr. Hamill अपने ruler को seat पे पटक रहे होते है opening and closing of desk क्याने की seat इधर उधर हो रही होती है बच्चे अपना part repeated their lesson in unison एक साथ एक स्वर में putting their hands over their ear अपने हाथों को अपने कान के ऊपर रखके to understand better ता कि वो बहतर समझ सके इस काम के लिए ऐसा करते है तो बहुत सारा शोर्गुल होता है और अक्सर मैं इसी शोर्गुल का फैदा उठा के I counted on this commotion मैं ऐसा किया था previous instances में और मैं class में enter कर गया था लेकिन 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 उस दिन ऐसा कुछ भी नहीं था everything was as quiet as Sunday morning सब कुछ Sunday morning के जैसा quiet था through the window और window के through मैंने देखा C की second form saw my classmates already in their places अपनी जगा पे बैठे थे and Mr. Hamill walking up and down with his terrible iron ruler अपने भयानक iron ruler के साथ और दिन मैं surprise था आज Sunday नहीं है तब इतनी शांती क्यों है भाई डेली इतना हल्ला होता है आज class में इतनी शांती क्यों है क्यों सब लोग इतने शांत है और तब मैंने विंडो से देखा teacher तो भूम रहे है ruler लेके कौन Mr. Hamill अपना iron ruler लेके टहल रहती दूर और सारे बच्चे अपनी जगा पे बैठे हुए थे under his arm और अपने हाथ में ऐसे ruler लेके और Mr. Hamill टहल ले थे I had to open the door and go in before everybody और मुझे दरवाजा खोलना था और सब के सामने ही जाना था मेरे पास कोई option नहीं था इसके पहले मैं क्या करता था जितना हल्ला होता था उसी हल्ले में धीरे से निकल जाता था इस बार ऐसा नहीं था मेरे पास कोई यह क्या है भाई अगर थोड़ी भी रिस्टेक्ट हो ना बागेश्वा धामसरकार तो यार यह कोई कमेंट करने का तरीका है मत करो ऐसे बाद में मैसेज कर देना मैं देख लूँगा You can imagine how I blush and how frightened I was जरा सोचिए narrator कह रहे हैं आप लोगों से जरा सोचिए कि हर दिन जब मैं स्कूल पहुंचता था तो मैं चुपके से वो जो नॉइस होता था जो बसल होता था जो कॉमोशन होता था मैं उसका सहारा लेके क्लास में एंटर कर जाता था अब जरा सोचिए उस दिन मैं कितना शरम से लाल हो गया कितना blush कर गया जब मैं देखा कि सब लोग मुझे ही देख रहे है अरे फिर आ गए बैटा लेट तो सब लोग मेरी तरफ ही देख रहे थे how blush I was कितना blush हो गया था मैं and how frightened I was कितना डर गया था मैं frightened मतलब डरा होना डरा होना डरा होना but nothing happened लेकिन कुछ भी नहीं हुआ nothing happened Mr. Hamill saw me and said very kindly Mr. Hamill ने मुझे देखा और बड़ी प्यार से कहा said वब है वब के बारे में बताएगा तो adverb हो जाएगा कितना kindly? very kindly adverb के बारे में अगर कोई चीज बताती है तो वो भी क्या हो जाएगी? adverb हो जाएगी लेकिन जब कोई बात double inverted comma के अंदर लिखी जाएगी तो वो उसी tense में लिखी जाएगी जिस tense में उस समय रिपोर्ट की गई थी यानि की बोली गई थी तो उस समय ये imperative sentences है जब भी कोई sentence verb से start होता है तो वो imperative होता है come here, यहाँ आओ, go there, वहाँ जाओ sit down, bad job, help me, मदद करो, तो उस समय teacher यानि की Mr. Hamill ने जो कहानी को narrate कर रहे है, यानि की narrator यानि की यह जो student है, यानि की जो little friend है, उससे कहा go to your place quickly अपनी जगा पे चले जाओ कैसे जाओ जल्दी जाओ, तो quickly किस के बारे में बता रहे है, go के बारे में, go शब्द क्या है, verb, verb के बारे में बताएगा, तो क्या हो जाएगा, adverb बास सब्जार यह, quick क्या होता है, quick adjective, quick क्या होता है, adjective और adjective में ly लगा कर, generally, हर बार ऐसा नहीं होगा, generally ऐसा होगा कि adjective में ly लगाकर, adverb बनाते हैं इसी लिए क्विक में लगाया तो इसके बारे मता रहा है वह के बारे में के एर फुल में लगाओ तो केरफुली एडवाब है उन्होंने कहा कि जल्दी से अपनी जगह पे चले जाओ लिटिल फ्रेंज वी वर बिगनिंग पास्ट कॉंटिनिवस टेंस है वी के साथ वर लगाया वी वर बिगनिंग विदाउट यू विदाउट क्या है प्रिपोजीशन वी वर बिगनिंग विद कर रहे हैं यानि कि जो लड़का है उसका नाम है लेटिल फ्रेंज और लेटिल फ्रेंज उस दिन स्कूल के लिए लेट था वो डर रहा था लेकिन जब वहां पहुचा तो सिचुएशन बिल्कुल अपोस थी उससे तो प्यार से कहा सर ने वी वर बिगनिंग विदाउट य और स्कूल के लिए जब वो रास्ते में तो उसको क्या दिखा कि बुलिटेंग पर भीड लगी है क्यों लगी उसको नहीं पता लेकिन उसको पास टैंग नहीं था रूपने का वह चुप्चा पी तरह भाग रहा था जब इसकूल पहुंचा बुल्टेंग क्या है वहां पर पाट को याद करते थे अपने कान के उपर हाथ रखे और जो सीटे थी वो इधर उधर होते थी लेकिन उस दिन ऐसा कुछ भी नहीं था अब जो यह बच्चा है यानि कि जो नेरेटर है यानि कि लिटिल फ्रेंज है वो इसदम सर्प्राइज था कि अब मैं क्या करूँ मैं यह बरेगता है तो हमेशा इसी शोर गूल का सहारा लेकर जाता था यास तो कोई शोरगूल होई निदी रहा है अब मैं कैसे क्लास में तो बहुत ब्लश हो गया बहुत फ्राइटें लहा हो ब्लश मतलब लाल हो ना फ्राइटें gets to it नहीं था सब के सामने ही उसको क्लास मे एंटर किया उसको लगा कि मिस्टर हैमल यानिकि उसके टीचर कुछ बोलेंगे लेकिन उन्होंने बड़े प्यार से कहा गो टू यूर प्लेसेज क्विक्ली लिटिल फ्रेंज अपनी जगह पे चुप-चप चले जाओ वी वर बिगनिंग विदाउट यू हम तुम्हारे बिना ही शुरू कर रहे थे क्या आपको यहां तक सारी बाते समझ में आ गई सब कुछ मिलेगा बेटा देखो अगर क्लास के आप बात मैसेज कर देना आपको कॉमेंट बॉक्स में बाकी नंबर दे दूँगा आपको बता दूँगा मुबाइल नंबर है 831707156 831707156 इस नंबर पर मैसेज कर देना मैं क्लास के बीच में सब चीजे बात नहीं करूँगा एक क्लास में केवल पढ़ाई होगी जब भी यहां बैठेगा कोई बच्चा तो उसका एक एक पढ़ाई के लिए डेडिकेट होना चाहिए और वो पढ़ाई खुदेगा तो 831707156 है इस नंबर पर मैसेज करना एक एक इनफॉर्मेशन आपको दे दूगा जो भी पूछना होगा यहां पर जब भी क्लास होगी है ना तो यह हमेशा से रहा है मेरी इस क्लास में आपको सिर्फ पढ़ने को ही मिलेगा बकाईती नहीं मिलेगी जाते चलो और कुछ एक दो बच्चे के लिए क्लास चलाना बहुत मुश्किल है एक दो बच्चे के लिए क्लास चलाना बहुत मुश्किल है मेरे लिए तो जो चीजे आपकी पढ़ी है वो देख लो या फिर अंडिय के लिए अगर पढ़ना है तो मेरे पास इतने बच्चे ने के लिए पढ़ आगे अगर समझ में आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है हां अगर कोई आपके और भाई-बेन है कोई दोस्त है जिनको पढ़ना हो तो उनसे शेयर कर सकते हैं यह जरूर कह सकता हूं मैं क्लियर सभी को सर बता दो क्या बता दूं आप इस नंबर पर मैसेज कर देना 831707156 टिक तो इस पर मैं आपको बता दूंगा किस चैनल पर पढ़ लो कि अंडिय की त्यारी के लिए न किस चैनल पढ़ लो मैं बता दूंगा चलो कि नेक्स देखो कि अगला पारग्राफ देखते हैं मैं अपनी सीट पर कूद के बैठ गया है जल्दी से गया और बैठ गया क्योंकि मैं तो पहले ही डरा हुआ था ब्लस्ट था लाल हो रहा था यह क्या हो गया मुझसे मुझे ऐसा तो नहीं करना चाहिए था और अब लेट आया था कुछ ऑप्शन भी नहीं था हर बार शोरगूल में बचके चलाता था आई जम्प ओवर दबेंच और अपने सीट पे जाकर बैढ़ गया नॉट तिल देन पर राइड गॉट अलिटिल ओवर माई फ्राइट मतलब डर देखो एफ आर आई जीस्टी फ्राइट का मतलब होता है डर इसी फ्राइट वर्ड से बनना है फ्राइटेंड और फ्राइटेंड और फ्राइटेंड का मतलब होता है डराना फ्राइटेंड करना डराना तो इससे बना हुए वर्ड है फ्राइटेंड तो अभी उपर आया था फ्राइटेंड को और यहां पर है फ्राइट तो यह जो फ्राइट है यह जो फ्राइट है वह एड्जेक्टिव है जब मैं अपनी सीट पर गया और कूद के बैठ गया और तब तक नौट तिल देन वेन अपने डर पर थोड़ा काभू पा लिया जो मेरे अंदर था जो मेरे अंदर नर्वस्त थी थोड़ा काभू पा लिया कि भाया यह समझना पड़ेगा क्या है तो मैं थोड़ा उससे उपर उठा डिटा वर टीचर हैड ओन इस बीटिफूल ग्रीन कोट तो पहले सर्प्राइज हुआ था कि क्लास में एकदम शांती थी, कोई सोरगूल नहीं था, फिर एक बार और सर्प्राइज हुआ, कैसे सर्प्राइज जो गया, जब मैं अपनी सीट पे बैठा और अपने फ्राइट को, मतलब अपने डर को थोड़ा पार पाया, उससे उपर था, तब मैंने नूटिस किया, हो, हमारे टीचर ने तो आज ग्रीन कोट पहन रखी है, I see, did I see that our teacher had on his beautiful green coat, his frilled shirt and the little black silk cap, all embroidered, sab कढाई की गई थी, उनकी जो कोट थी, shirt थी और कैप थी, तो his beautiful green coat, frilled shirt, और little black silk cap, all embroidered, that he never wore, we are की second form है, we are मतलब पहनना, that he never wore, except on inspection and prize day, inspection और prize days के अलावा, वो कभी नहीं पहनते थे, तो जो little fringe है, अब मैं बार-बार क्या बोलूँगा, little fringe, starting मैंने बच्चा बोला, narrator बोला, अब मैं जितनी बार पढ़ूँगा, उतनी बार बोलूँगा, little fringe, तो little fringe जब class में पहुंचा, तो उसने क्या देखा, कि पहले तो कि class में शोरगुल होता था, वो नहीं था, तो पह है, that he never more accept price days and inspection, जो वो कभी भी price days और inspection वाले दिनों के अलावा, कभी नहीं पहनते है, कभी पहनते है, price days के दिन, और inspection के दिन, अब यहां पर एक word है, accept, आईए बताता हूँ आपको, एक word होता है, a double c e p t, accept का मतलब होता है, स्वीकार करना, स्वीकार, या स्वीकारे भी ऐसे लिखते हो, स्वीकारे, हिंदी दो लो देख लेना, स्वीकारे, करना, स्वीकार करना, और एक word होता है, accept, कोई offer आप क्या करते हो, accept करते हो, a double c, यह सब आता है, आपके paper में पूछा जाता है, और जैसे c ut वाले कुछ बच्चे बार बार मेसेज कर रहें न, c ut के लिए पढ़ा दीजे, तो इसी तरह के word आपके c ut में आ जाएंगे, तो इस साल, क्योंकि यह पहली बार हम c ut के लिए पढ़ा रहे थे, तो हमें इतना एडिया नहीं था, c ut के लिए, last year c ut इंट्रोडूस किया गया, last year हमने c ut के लिए पढ़ा ही थ मतलब कोई चीज के अलावा, accept this, inspection day और price days के अलावा, बाकी वो हर दिन ये dress, मतलब इसके अलावा कभी ये dress नहीं पहनते थे, तो a c e p t accept होता है, ex c e p t accept होता है, besides इसके अलावा, इन सब के अतरिक्त, इन सब के, मतलब इन सब बातों के साथ अतरिक्त, the whole school seemed so strange and solemn, solemn का मतलब होता है serious, उस दिन पूरा इसकूल काफी अजीब दिखा और काफी serious दिखा, besides, एक और वर्ड आपको मिला, थोड़ा सा इसको मैं समझाना चाहूँगा, एक दो मिनट में बता दूँगा, देखे, एक word होता है beside, b-e-s-i-d, बहुत ध्यान से समझेगा, beside मतलब बगल में, जैसे बोलते हो, वो आया और मेरे बगल में बैठ गया, वो आया और मेरे बगल में बैठ गया, he came and sat beside me, ये सब आता है, सब जरूरी है, सब नोट कर लिजिएगा, he came and sat beside me, और फिर एक word होता है besides, क्यों उसका मज़ा और ज्यादा हो जाता है जब ये सारी चीज़े सीखते हो चलते हो तो, ठीक है, तो besides मतलब, in addition to कहलो, या के, साथ-साथ, के, साथ-साथ, के, साथ-साथ, या के, अलावा भी कहलो, accept मतलब को छोड़कर, और इसका मतलब के साथ, besides, मतलब इन सब के साथ-साथ, the whole school seemed so strange and solemn, वो जो पूरा इस्कूल था, वो काफी अजीब और काफी serious दिख रहा था, चलिए, बताइए, price days मतलब, जिस दिन price distribution होता था, clear सभी को, क्या बटा, इतनी बाते सब को clear होगी, इस छोटी-छोटी जो बाते मैं बता रहा हूँ, चलो, अगला देखो, एक और paragraph, लेकिन एक और चीज थी, दो चीज़े surprise कर चुकी थी, दो चीज़े क्या क्या surprise कर चुकी थी, एक किस class में उस दिन शोरगूल नहीं हो रहा था, बिल्कुल शान्ती थी, दूसरा क्या उनको surprise हुआ, उनको surprise हुआ, उनको surprise किया little french को, तो, जो मिश्टर हैमल थी, उनकी dress, और तीसरा उससे भी ज़्यादा surprise करने वाली चीज़ थी, पीछे की seat हमेशा खाली होती थी, उस दिन वो seatे खाली नहीं थी, जो गाओं के लोग पढ़ने आते थे, वो हमारी ही तरह चुक्चाप बैठे हुए थे, गाओं के लोग भी हमारी तरह चुक्चाप बैठे हुए थे, ओल्ड हाउजर, कोई नाम है कोई परसन का, विट इस थी कॉर्णर हैट, तीन कॉर्णर वाली हैट थी उसकी पास, हाँ, ऐसी कोई हैट थी उसके पास, फॉर मैयर, पॉर्व मेयर, फॉर्भप्ट् Appस, फॉर्भ पॉर्व, फॉर्व कैप्टन, इंक 75 और वालाव और कई लो, हिनके साथ-साथ कई और लो, Everybody looked sad, अभी लिटिल फ्रेंच को कुछ नहीं पता है, क्या हो रहा है, यह सारी घटना उसने एक एक करके बता दी कि वो इस स्कूल के लिए निकला था लेट था और बुल्टन बोट से होकर क्लास में पहुंचा क्लास में शोरगुल होता था उस दिन सांती थी मिस्टर हैमल नो से कहा लिटिल फ्रेंज वी वर बिगनिंग विटाउट यू गो तो यूर प्रेस कुक्ली अपनी जगा पर जाके बैठा जब उसने बैठा तम नोटिस किया कि मेरे टीचर मिस्टर हैमल ने तो आज ग्रीन कोट फ्रिल शर्ट और ब्लैक सिल्क कैप पहन रख और भी कई अत्रिक्त लोग और इसके अलावा ओल्ड हाउजर कोई व्यक्ति है कोई परसन है यह प्रॉपर नाव नमेशा कप्टिल ट्रम लिखा जाता है यह सब लोग आकर चुप चाव ऐसे ही उस सीट पर आखरी की सीटों पर बैठे हुए थे और सब लोग बहुत उदा अब आखरी का था विटिस ग्रेट स्पेक्टेकल लाइं अक्रॉस दपेचेज और उसके जो चश्मे थे स्पेक्टेकल थे वो पेजेस पे ऐसे ही पड़े हुए थे ठीक इस्पेक्टेकल को ध्यान रखिएगा एक और वर्ड है इस्पेक्टेकल बहुत ध्यान से सुनेगा बेटा एक होता है इस्पेक्टेकल और एक होता है इस्पेक्टेकल अभी आपको स्टाटिक में बताया था वुड और वुड्स मतलब लकडी और वुड्स मतलब और स्पेक्टेकल्स का मतलब होता है चश्मा यानिकी ग्लासेज ठीक तो यह यहां तक आपको सबको समझ में आगया होगा मैं यह उमीद करता हूं जो भी बच्चे हैं एक बार कोमेंट बॉक्स में बता सकते हैं एक बार फिर आपको इसकी तरफ क्लास के आखिर में कि यह जो тरिपाथी और यह जो इंग्ली चैनल है दeeneen sarda educator इसके अलबाव प्लेज स्टोर से जाकर गूगल प्लेज स्टोर से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं एक एक प्रासे में आपाफ्लिकेशन पर यूटूब बात बजूजक्रा और जो यह paid classes होंगी, application पे Hindi की classes 8-9 होंगी, Monday, Tuesday, Wednesday पे और YouTube पे Thursday, Friday, Saturday 8-9, timing 8-9 है, लेकिन application पे 3 दिन और YouTube पे 3 दिन, उसी तरह से class 12 English, चाहे UP Board कहिए, चाहे CBC Board कहिए, 3 दिन application पे और 3 दिन YouTube पे, आज Monday था तो आज YouTube पे है, Tuesday और Wednesday, 3 दिन, timing 7-8 और 8-9, Play Store पे जाईए, और यह जो course है, वो 1200 का है, लेकिन इसी किया गया, 600 तक, first 100 admission तक, आशा करता हूँ, को आपको यह बात समझ में आगई होगी, और जो भी बच्चों का आज पहला दिन था, नमस्ते भाई शिवमसा, तो जिन बच्चों का आज पहला दिन था, शायद उन्हें कुछ चीजे समझ में हाई होगी, कुछ कहना चाहते हो, तो और बता सकते हो, इसके लाबा, मुबाइल नमबर भी नोट कर लिजे, कि अगर किसी बच्चे को कुछ दिक्कत है, तो वो मुबाइल नमबर पर मैसेज कर सकता है, ठीक, मेरा मुबाइल नमबर है, 831707156, यह नमबर है, इस नमबर पर आप मैसेज कर सकते हो, चलिए, तो फिर चला जाए, आज के सेशन को इतना ही रखा जाए, और कल की क्लास में फिर मिलेंगे, इसी सेशन को आगे बढ़ाते हुए, करते हुए, और जैसे ही तीसरा दिन होगा, आपको यह पूरा चप्टर कम्प्लीट हो जाएगा, बहुत गज़व तरीके से, ठीक है, तो किसी को कुछ कहना हो, तो बताईए, जो भी बच्चे क्लास में है, और कुछ नहीं कहना हो, तो फिर बाई-बाई, शुबराज तरी आपको, कल की क्लास में फिर मिलेंगे, सर हिंदी की क्लास है आज, नहीं, काना सर्मा, आज हिंदी की क्लास नहीं हो पाएगी, किसी अपरिहाय कारण, इनेविटेबल रिजन्स की वज़ए से, सर को कही जाना पड़ा है, तो इंग्लिश्ची क्लास कल से स्टार्ट होगी, ठीक, और सर कहना थे कि मेरे लिए मंगलवर बहुत अच्छा दिन होता है, तो मैं मंगलवर से क्लास स्टार्ट करूँगा, ऐसे भी समझ लिजए, आनंद जी, बिल्कुल, वेलकम, प्रनाम, चलिए, तो फिर, आज के सेशन को यहीं पे वाइंड अप करते हुए, कल की क्लास में फिर मुलाकात होगी, 7-8 यहीं, यूटूब चैनल पे, इसी चैप्टर का सेकेंड पार्ट, दे लास्ट लेसन का, और कल आपको इसका सेकेंड पार्ट और परसो थर्ड पार्ट, तीन दिन में एक क्लास ओवर हो जाएगी, हिंदी की क्लासे कल से स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है? किसी को कोई और इंक्वारी लेनी हो, कुछ पूश न हो, तो लास्ट के एक दो मिनिट आपके लिए हैं, क्लास के बीच में मैं बातचीत नहीं करूँगा जादा, अगर वीडियो अच्छा लगा हो, सेशन बढ़ियां लगा हो, तो जरूर एक बार अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा, सर एक एक लाइन को इतना बहतरीन तरीके से एक्स्पेंट किया जाएगा, कि दिल खुश हो जाएगा आपका, बाई बाई, गुड नाइट, शुबरात्री, मिलते हैं कल शाम में, फिर से साथ बजे, इसी जगह पर, इसी मोड पर, इंतजार करिएगा हम आपका, थेंक यू.